सियासत जमाई है, लेकिन इस बार आम आदमी पार्टी एक तीसरे विकल्प के तौर पर मैदान में बनी हुई है। आम आदमी पार्टी को लोग कितना पसंद कर रहे हैं, क्या बीजेपी पर एक बार फिर से दाव खेलने की तैयारी आम जनता ने कर ली है या कांग्रेस पर विश्वास जताने की कोशिश की है, ये भी हम जानेंगे। आपको बता दूं कि Uttarakhand का इतिहास रहा है कि वो सत्ता को जो जनता है रिपीट नहीं करती है एक ही पार्टी को, लेकिन इस बार क्या बदलाव होंगे 2022 में ये हम देखेंगे। आज कुछ तस्वीरें भी हम आपको दिखाएंगे, अलग-अलग जगह से मेरे सहयोगी मेरे साथ जुड़ेंगे और हम जानेंगे कि किस तरह का माहौल है। तो आपको बता दूं कि 2017 में जिले की तीन में से दो सीटों पर भाजपा को जीत मिली थी। पुरौला सीट पर कांग्रेस ने कब्जा किया था। वहीं अगर चमोली जिले की मैं बात करूं तो तीनों सीटों पर 2017 में भाजपा को जीत मिली थी। इसके अलावा अगर मैं 2017 में केदारनाथ में कांग्रेस और रुद्रप्रयाग में भाजपा को जीत मिली थी। ये 2017 के कुछ चुटपुट आंकड़े मैं आपको बता रही हूं। 2017 में टिहरी गढ़वाल जिले की छह में से पांच सीटों पर भाजपा को जीत मिली थी। धनौल्टी में निर्दलीय उम्मीदवार ने जीत हासिल की थी। वहीं 2017 में देहरादून जिले की 10 में से 9 सीटों पर भाजपा का कब्जा था, यानी कि कहा, कहा जा सकता है कि एक पूर्ण बहुमत के साथ भाजपा सत्ता में आई थी। देहरादून में 10 विधानसभा सीटें हैं जिनमें से 9 पर भाजपा का कब्जा हुआ था। सिर्फ चकराता सीट पर कांग्रेस को जीत मिली थी। वहीं 2017 में हरिद्वार जिले की 11 में से 8 सीटों पर भाजपा और 3 सीटों पर कांग्रेस ने जीत दर्ज कराई थी। 2017 में पौड़ी गढ़वाल की अगर मैं बात करूं तो यहां सभी 6 सीटों पर भाजपा को जीत मिली थी। 2017 में पिथौरागढ़ जिले की अगर मैं रुख करूं तो चार में से तीन सीटों पर भाजपा और एक पर कांग्रेस को जीत हासिल हुई थी। तो ये आंकड़े मैं आपको बता रही हूं। और 2017 में अगर भाजपा को इतना बहुमत मिला था तो 2022 में कैसी तस्वीर होगी, ये अपने आप में बड़ा सवाल है।